बिनाहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा की बात है, ये भी किसी का छलावा ही है, नहीं, मुझे ये विश्वास नहीं कि ये किसी भूत्पिशाच की शक्ती ने किया है, यदि सत्य में ही कोई भूत्पिशाच है, तो वो उस व्रिक्ष के मध्य में से उस नन्नी छिद्र से चट्टान निकाल कर दिखाए, वघ्षेतर, जा कहरेया टभू, इतने नंम्हित से चट्टा से इतने विशाओ चथा, क्ष। नने, Cagamonya, приложि편 में हीकést, कन साकरोरी और्लीë रिचेफेतरी, कोर है तो ल्छोर्ष का भी है तोнопिशनाकं है, तो наст समें हैं ह। कर नूर्ण वालस्ट कर सेमा जाम एंत Y को बाइब हिंगा... शत ढाम सबस्ट कर नंपारा हु कर राम मेद मेос अरिश ता कर राम अब समय आ गया है उस पिशाच को बंदी बनाकर उसकी सत्यता जानने का चलिए उचित है यदि कोई भूत पिशाच है तो इस पोटली के भीतर प्रवेशकर दिखाए उसके पोटली में समाते ही ये पोटली भूल जाएगी मुशक जी हाँ फिर मैं भी मान लूँगा देखा मुशक जी यहाँ कोई भूत पिशाच नहीं है मैंने कहा था ना ये मात्र ब्रह्म है अभी ब्रमारत कर देता हूँ हुआ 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 है अ मुषक जी गूए हुआ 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 है इसे फिर स्टै हो जाया उसे हमने स्पोर्टली में बंद कर दिया है मोक्ति करो अरे चोड़ो चोड़ा मुझे बाहर आने दो मुझे बाहर आने दो चोड़ो बाहर तो तुम्हें तभी आने दूँगा जब तुम बाहर आकर हमारे समक्ष अपना वास्तविक रूप उजागर करोगे उचिते मैं तुम्हें दिखाऊंगा अपना वास्तविक रूप उसे मुख्ट मत किसेगा हम किसे भूत पिशाच अपना वचन अवश्य निभाते हैं मुझे मुझे मुख्ट करो यह जो भी है सर्वता उचित कह रहा है मुशक जी क्योंकि भूत पिशाच अपना वचन कर現 पिशाब अब चले करहा है व्भष को जी करो हैं अब कर 15 जी ट्याच को जी एंटले कर मुदकि फ़ी है व्भष को पिशाच जी ट्याच कुश को आते हैं को ऑ्के जी शाँकि टक्ष ठ। कुश कोभषा है वकुश प्राप üzवकि जी कुश मर्ट वैसी एहां है मर्ट वैसी ओप मर्रेड़िर राल हाँ क्योड कbell साल 머 108 मिरए यauto क्यों वैस्ट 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 हॉघ और ये भी ग्यात कर लो, मैं, मैं जैसा हो, उसका कारेंड, तुम हो तुम, तुम नहीं मजे, इस, इस मैंकर, गुरूप स्वरूप में पाईवर्दित किया है, मैंने, वो कैसे, रुक जाओ दोष्ट, कुमार करते के ले, भाईया, यहां, और इतने क्रोध में, मेरे प्राता कोहानी पहुचाने आये हो, तुम, मैं तुम्हारा अंत कर दूगा, यह क्या कर रहे है, भाईया, यह पिशाच अपने अवस्था के लिए, पूर्व में ही मुझे उत्तर दाई मान रहा है, और अब भाईया, इस पर आक्रमन करने चाह रहे है, भाईया, तो बहुत आक्रामक मुद्र में है, और प्रदीत हो रहा है, जैसे यह पिशाच भी पीछी नहीं हटेगा, दुष्ट, तुम्हें ग्याद भी है, तुम कितने बड़े संकट को आमंत्रत कर रहे हो, किस से उलज रहे हो, यह, यह कोई और नहीं, स्वैम महादेव पुत्र, प्रथम पूझ गनेश है, तुम्हें गनेश, आज मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूगा, इस दुष्टो दंड पिशाच पर अपना प्रहार अवश्य करूँगा, मैं, आए, क्यों नहीं, कीजिए, कीजिए, प्रहार कीजिए, आप भी मेरा वद कर दीजिए, जैसे पूर्व में आपके, आपके ब्राता ने किया था, उसी प्रकार, आप भी मेरा अंद करने का आनंद लीजिए, लीजिए, आनंद लीजिए, गनेश के हाथ तो इसका अंत हुआ था मैंने मैंने इसका बद किया कौन है ये मैं वेर्थे भेवित हो रहा था ये पिसाच युद नहीं करना चाहता ये तो बस छुब देया प्रभू से किन्दु फिर ये चाहता क्या है क्यों क्या हुआ चुब क्यों हो गए अपने दर निकाभार करो ना करो करो ये ही शेश रह गया था ये भी बुला कर लीजी है आप मुझे पहली बाती गया थे गड़िश जी कौन है और कितने संबानिये है मुझे पुरा उनके समक्षाने के लिए बहुत सांस उठाना पड़ा हाँ कौन है ये पिशाच तुम तो मेरे पिशाच तुम तो मेरे पिशाच पड़े तो मुझे त्नु आप कमा चाते तुम पिशाच हूँ कुछ तो हो बशी सताऊंगा ना और वैसे भी मैं ये सबकुछ गड़िश का द्यान अपनी और आकर्शित करने के लिए कर रहा था वैसे तो ये भी सत्य है तुम अत्यंत स्वाधिश्ट प्रतित होते हो अच्छा अब रुको तुम मुशक जी से वारता लाप करने तो यहां नहीं आये हो ना तो अपना परिचे दो बताओ कौन हो तुम मैं अपना परिचे अवश्च दूँगा गणेश ची किन्तो उसके पूर्व आपको मझे एक वचन देना होगा कि आप मेरी सहायता करेंगे गणेश हमें सचेत रहना चाहिए इससे इसका परिचे प्राप्त किये बिना हमें इसे किसी भी प्रकार का कोई वचन नहीं देना चाहिए भाईया मुझसे सहायता प्राप्त करना यदि इसके लिए आवश्यक नहीं होता तो यह इस प्रकार यहां आकर मुझसे सहायता की गुहार नहीं लगाता भाईया और फिर यह जो भी है यहां मेरे शर्नार्थी के रूप में आया है और जो हमारी शर्ं में आकर हमसे सहायता मांगते हैं उनका सहायक बनना तो हमारा धर्म और करटब यह यह ना भाईया उचित कहा आफ ने उचित कहा सर्वता उजित कहते हैं प्रथम पूच्चिकरेश जी आपने मुझे वचन दिया है आप मेरी सहायता करेंगे और मेरी सहायता करना आपका आपका धर्म है आपका खर्ता भी है इसलिए तो मैं आपसे आपका वचन मांग रहा हूं कि आप मेरी सहायता करेंगे आप मुझे निराश नहीं करेंगे यदि तुम मुझे अपना उचित परिचे दोगे तो मैं वचन देता हूँ मैं तुम्हारी सहायता करने से कदापी पीछे नहीं हटूँगा ये मेरा वचन है उचित है फिर आप मुझे मेरे इस रूप में बैचने में असमर्द है मैं क्यान रही हूँ क्यान रही क्यान रही आपने मेरा वद किया था क्यान रही लोग विजेता असुर राज ग्यानारी के पुत्र को इस प्रकार धरती पे बिठाने का दुछा हमस कर सकिया तुमने इतना हैंकार था मुझे अपने बल पर स्वेम को संसार का नवीन इश्मर गोशित किया था मैंने अब देखिये देखिये मुझे उसके परिणाम स्वलूप क्या दुर्दशा हो गई है मेरी तुम जैसी योग ये थे वही परिणाम हुआ है तुमारा अपने पापों के कारण ही ऐसी अवस्था हुई है तुमारी उसके लिए तुम गनेश को दोश नहीं दे सकते मैं कहां गरेशी को दोश दे रहा हूँ कुमार कार्थिके मैं तो मात्र इतना कह रहा हूँ कि गरेशी ने मेरा वद किया और मेरे दुश करमों के कारण मेरे पुत्र में मेरे अंत के पश्चात मेरा अंतिम संसकार और इश्राद नहीं किया इसलिए मेरी आत्मा अरे कहां चला गया यह ग्यानारे यह दुश्ट अचानक अद्रिश्य क्यों हो गये कदाचत हमें सावधान रहना चाहिए यह मेरी आत्मा तब ही से मेरी आत्मा और इसी फ्रकार बटकते बटकते मैं पिशार्च बन गया हूँ किन्तो तुम्हारे इस सवस्था में गणेश कोई सुधार कैसे ला सकता है मेरा वद मेरा वद वो प्रदम पूचे है वो पोवश ही कुछ कर सकते हैं वो जब तक ऐसा नहीं करेंगे मैं मैं नहीं जाओंगा यहाँ से आप तोनों के निकेट बटकता रहूंगा यह कैसा विच्चित्र संकट बनकर हमारे पीछे पड़ गया है संकट नहीं कुमार कारति के बिशार्ट बस वही आपके पीछे पड़ा है तुम्हें चिंता करने की कोई आविशक्ता नहीं है ग्यानारी मैंने तुम्हें सहायता का वचन दिया था तो वो मैं अवश्य पू करेंगी अभी ना अभी अभी ना तब कि भ्या क्यानारी सत्य कहरा है क्या अंतिम सं सकार इवं श्रात के बिना नेको अंद रेकित व्यापकर्म के हैं जो व्यक्ति, अपना संपूर्ण जीवन इश्वर की निंदा में व्यतीत करता है मूर्ख बालत, मैं अभी तुम्हारे इस विश्वास को घंडित कर देता हूँ स्वयम से दुर्बल जीवों पर अत्याचार करता है अपने कर्म एवं अपने धर्म का उचित पालन नहीं करता चौर्य कर्म करता है, असत्यवचन बोलता है स्वयम के चरित्र के बतन का उत्तरदाई होने के साथ साथ वो आन्ये सभी के साथ भी तुराचार का व्यभार करता है उसका यदी अंतिम संस्कार उचित प्रकार से ना हो, पूर्ण विधि विधान से उसका श्राद न किया जाए, तो उसके मृत आत्मा भटक कर भूत, पिशाच, ब्रह्म राक्षसादी में परिवर्तित हो जाती है। अब तो आपको कुमार कार्थिके के इन वर्षनों से सब कुछ सपस्थ हो गया प्रभू, अब मुझे शीगर, मुझे मुझे मुक्ति दिलाईए, मैं आपका शर्नागत हूँ प्रभू, मुझे दिया वचन वोड़ कीची प्रभू, वोड़ कीची अपना वचन प्रभू ज्यानरी, यदि तुमने पूरु में ही गणेश की प्रभूता को सुईकार कर उसकी शर्नागत हो गये होते, तो आज तुम्हें इतने कठिन समय का सामना नहीं करना पड़ता भाईया, ये पिशाच यूनी में क्यों है, ये तो मुझे स्पष्ठ हो गया है, किन्तो अब ज्यानारी को मुक्ति कैसे प्राप्थ होगी, उसका भी तो पाय सुचाए काशी एक मात्र काशी ही वो पूर्णि स्थली है, जहां ये संभव है मोक्ष दाइनी काशी में तो सभी को मोक्ष प्राप्थ हो जाता है उचित है भाईया, तो आप ये भी बताने की कृपा करें, कि काशी में ऐसा क्या विशेश है काशी वो धर्म स्थली है, जो पिताश्री महादेव को सरवाधिक प्रिय है वो पावन नगरी है, जिसका कण-कण शिव मैं है जिसका कभी विनाश नहीं होता, जो सृष्टी के पूर्व भी और प्रलय के उपरांध भी अपने स्थान पर स्थिर रहती है वो काशी, जिसकी रचना तो स्वयम पिताश्री महादेव और माँ आदी शक्ती ने किये स्मरण करू गणिश, माताश्री महाकाली ने स्वयम अपने श्रे मुख से हम सभी को ये कथा सुनाई थी ये उस समय की बात है, जब प्रलय के पश्चात संसार में कुछ भीशेश नहीं रहा था ततपश्चात पिताश्री महादेव और माँ आदी शक्ती ने अपना तिव्य अर्धनारिश्वर रूप प्रकट किये मा की शक्ती और पिताश्री के तब से शुष्टी का प्रारुप्त हुआ उस समय मात्र जल ही जल था, जिस से आती बलशाली शेशनाग जी का उतसर्जन हुआ, जिस पर स्वैम नारायन विराजमान थे और नारायन की नाभी से एक दिव्य दंडिका उत्पन्न हुद जिसके आगरभाग के एक कमल के पुष्प पर प्रम्हदेव विराजमान थे नारायन को जगत के पालन हार होने का ताइद तो संभालना थे किन्तु वो गहन निद्रा में लीन थे जिस निद्रा से उन्हें जागरत करने हेतु माता महामाया ने दो असुन मधु और कैटप को उत्पन्न किया और वो दोनों माता महामाया के आदेश पर विष्णु देव से युद्ध करने निकले और तब उनके दृष्टी ब्रह्मदेव पर पड़ी वो ब्रह्मदेव का उपहास करने लगी ओठीय नारायन ब्रह्मदेव ने नारायन को पुकारा और नारायन निद्रा से बाहर आगे फिर उन्होंने मधु और कैटप का वध किया इन दोनों असुरों के तन के आवशेष जल में गिरें और दोनों के जुडाओं से प्रत्थवी का निर्मान हुआ जो क्रामशा ठोस होती गई तब विष्णुदेव और ब्रह्मदेव ने महादेव की अर्चना कर उनसे विंती की कि वो एक ऐसे स्थान को उत्पन्न करें जहां उनके सभी भक्त जिसमें विष्णुदेव और ब्रह्मदेव भी सम्मिलित होकर उनकी प्रार्थना कर सके और तब ही और इस प्रकार महादेव ने काशी को उत्पन्न किया जो महादेव के संपून तेजों का सारभूत है अर्थार स्वेम महादेव का ही सुरूप तो भाईया क्या काशी जाकर इस पिशात की मुक्ती संभव हो जाएगी हाँ गणेश इश्वर जीवन देते हैं तो मुक्ती का मार्ग भी परस्त करते हैं किन्तु प्राणी का कर्म उसकी मुक्ती का द्वार घोलता है प्राणी किन्तू अप्डेश। प्राणी देता है झाल झाल